Hello friends, Diwakar academy में आपका स्वागत है। इस video series में हम लोग contact form 7 के बारे में सीख रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग गूगल recaptcha अपने contact form 7 में लगाएंगे। तो इसमें हम लोग वर्जन 2 यूज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम अपने डैशबोर्ड पे यहाँ आ चुके हैं। इसके बाद हमें एक प्लगइन इंस्टॉल करनी है। तो इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे प्लगइन्स पे क्लिक करूँगा और यहाँ से ऐड न्यू करूँगा और यहाँ पे प्लगइन को सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखता हूँ recaptcha v2 लिख के सर्च कर लेता हूँ और इसे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना है। तो ये इंस्टॉल हो जाएगा फ्रेंड्स। जैसे ये इंस्टॉल हो जाता है उस समय लोग इसे एक्टिवेट कर लेते हैं, क्योंकि ये v2 हमें यूज करने के लिए प्लगइन की नीड है, तो इसलिए हमें लोग इसे इंस्टॉल कर रहे हैं। ये एक्टिवेट होने में थोड़ा टाइम लगा है, एक्टिवेट हो गया अब। अब इसे हम जैसे कॉन्टैक्ट में देखेंगे तो यहाँ पे recaptcha वर्जन लिखा हुआ है। आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट के जगह पर v2 चूज करना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब इसके बाद हमें contact form 7 के अंदर Integration पे जाना है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा recaptcha सेटअप। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में देखना है तो आप यहाँ से भी देख इसके बारे में recaptcha के बारे में पढ़ सकते हो। Integration सेटअप पे हमने क्लिक कर सेटअप यहाँ पे आपको लाइव की और सीक्रेट की चाहिए, तो हम लोग उससे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे recaptcha लिखा हुआ है। तो आप recaptcha एडमिन जैसे एडमिन कंसोल है, आपको यहाँ से न्यू टैब ओपन कर लेना है, या तो आप Google dot com recaptcha admin slash create इस तरह से आप भी यूआरएल ओपन कर सकते हो। नहीं तो आप डॉक्यूमेंटेशन पे जाके यहाँ पे जो लिखा हुआ है recaptcha एडमिन कंसोल या रजिस्टरिंग ए साइट, आपको यहाँ से जाना है और यहाँ पे आपको साइट का एक लेबल दे देना है। तो मेरा साइट का ही लेबल मैं दे देता हूँ। तो यहाँ से मैं इसे test test at the rate test dot sorry test dot diwakaracademy dot com इसे कॉपी कर लेता हूँ और अपने recaptcha पे यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, इसी लेवल के रूप में यूज कर लेता हूँ। और यहाँ से आपको पूछ रहा है कि v2 यूज करना है या v3, तो मुझे v2 यूज करना है। और यहाँ पे लिखा हुआ है I am not robot not a robot checkbox, ये वाला हमें यूज करना है। आपको इंडिविजुअल चाहिए तो ये यूज कर सकते हो। अगर recaptcha एंड्रॉयड में ऐप के लिए यूज करना है तो आप ये यूज कर सकते हो। मैं I am not a robot वाला Checkbox रहने देता हूँ। यहाँ पे आपको एक ये डोमेन नेम मैं यही दे देता हूँ क्योंकि हमने कॉपी कर रखा है। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी चाहिए, अगर आप लॉगिन कर रखा होगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका ईमेल आईडी डिस्प्ले हो जाएगा। तो मेरे केस में भी डिस्प्ले हो रखा है क्योंकि मैंने पहले से लॉगिन कर रखा है। अब यहाँ पे आपको अगर लॉगिन नहीं हो तो आप पहले लॉगिन कर लेना अपने जीमेल अकाउंट को, या तो आप यहाँ पे भी जैसे लॉगिन होगा तो आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा, मेरा लॉगिन है, आप देख सकते हो यहाँ भी लॉगिन है, इसलिए यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर लेना है इसको टर्म एंड सर्विस को, उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपको सीक्रेट की मिल जाएगा, लाइव यहाँ से कॉपी कर सकते हो साइट की और सीक्रेट की। तो पहले मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे और इससे पेस्ट कर देता हूँ, और यहाँ पे सीक्रेट की को भी कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। इससे मैं सेव चेंजेस पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे मैं सेव चेंजेस पे क्लिक करूँगा तो ये सेटअप हो चुका है, लेकिन अभी मैं इसको रिफ्रेश करके दिखाऊं तो ये फॉर्म आपको दिखेगा नहीं, सॉरी यहाँ पे वो कैप्चा recaptcha दिखेगा नहीं। तो इसको हम लोग शो कराते हैं। तो मैं अभी अपने फॉर्म पे जाता हूँ और यहाँ पे एक रिक्वेस्ट फॉर्म मेरा अभी यहाँ पे डाला हुआ है। तो इसको मैं एक recaptcha ऐड करना चाहता हूँ। तो ये देख सकते हैं recaptcha का एक फील्ड आ चुका है, तो मैं इसे recaptcha पे क्लिक कर दूंगा। आप देख सकते हो आपको साइज क्या चाहिए, नॉर्मल चाहिए, कॉम्पैक्ट चाहिए, जिस तरह का आपको चाहिए उस तरह से ले सकते हो। मुझे मान लो कि नॉर्मल ही चाहिए, और अगर आपको डार्क चाहिए तो आप थीम भी चूज कर सकते हो। मैं कुछ नहीं चूज कर रहा, आप आईडी क्लास भी आप डाल सकते हो। तो मैं यहाँ recaptcha ऐड कर दिया। अब मैं इसे सेव करके आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं I am not a robot का यहाँ पे आ चुका है। आप इस तरह से मैं अगर मैं एक बार इसी तरह कुछ test at the rate test dot com dummy email डाल देता हूँ टेस्ट, और यहाँ पे टेस्ट मैसेज लिख देता हूँ और यहाँ पे सबमिट करता हूँ। तो ये सबमिट नहीं हुआ, वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है। तो आप जैसे इसे वेरीफाई करोगे उसके बाद आप ये ऑटोमेटिक चेक हो गया। अगर आपको लगेगा कि यहाँ पे कुछ फिल करवाने हैं तो आप यहाँ से इमेज भी चूज करके फिल कर सकते हो। अभी मेरे केस में ऑटोमेटिक अभी चेक हो जा रहा है क्योंकि ये अभी, तो इस तरह से आप अपना ये सबमिट भी हो गया है। तो आप इस तरह से अपना recaptcha को यूज कर सकते हो। अगर आपको इसके डॉक्यूमेंटेशन भी पढ़ना है तो आप यहाँ से भी पढ़ सकते हो recaptcha के साइट पे जाके, तो गूगल के। तो इस वीडियो में इतना ही। आपका recaptcha सेटिंग हो चुका है, सेटअप हो चुका है सॉरी। और यहाँ पे अगर आप थीम भी चेंज करना चाहते हो तो इसे चेंज कर सकते हो। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे recaptcha और यहाँ पे कंपैक्ट कर देता हूँ। डार्क करना है तो डार्क, अगर आपको राइट में चाहिए तो राइट कर देता हूँ, इंसर्ट कर देता हूँ। पहले ये लेफ्ट में था, अब मैं इसे सेव करके एक बार आपको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ।
देख सकते ये है इस तरह से। तो पहले वाला ही सही था, तो मैं पहले जैसा ही कर देता हूँ। अगर ये सारी चीज़ें मैं हटा दूंगा तो ये डिफ़ॉल्ट जो recaptcha है वो आ जाएगा फ्रेंड्स, देख सकते हो। तो इस वीडियो में इतना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन दबा देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।